बुलंदशहर पुलिस और गौकशों के बीच आज मुठभेड़ हुई है। दो गौकश पुलिस ने मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार की हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ बुलंदशहर के एएसपी रिजुल मौजूद हैं, उनसे बात करें। सर, किस तरह ये मुठभेड़ हुई, कहां पर हुई और कितने लोगों को अब तक पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है?
देखिए, 15 और 16 सितंबर की रात को हमारी रूटीन चेकिंग चल रही थी वाहनों की। तो अनूप शहर रोड पे कोतवाली देहात और स्वॉट की टीम मौजूद थी। तो वहाँ पर उन्होंने एक गाड़ी को अपनी तरफ आते हुए देखा, एक बाइक को। उन्होंने उसको रोकने का प्रयास किया, बट वो बाइक वाले पीछे मुड़ के भागने लगे। उसके बाद उन्होंने हजरतपुर गांव की तरफ अपनी बाइक मोड़ दी। पुलिस ने उनका पीछा किया। जब पुलिस को उन्होंने अपने पीछे हुए आते हुए देखा तो उन्होंने बाइक को एक बाग के पास छोड़कर वहां पर भागने लगे। पुलिस ने उनका घेराव किया तो उन्होंने पुलिस पे फायरिंग की। फायरिंग का जवाब देते हुए पुलिस ने दो बदमाशों को मुठभेड़ में उनके गोली लगी है। उसके बाद उनकी तरफ से हमें दो तमंचा, तीन जिंदा कारतूस और तीन खोखे, एक स्प्लेंडर बाइक, उनके मोबाइल वगैरह और जानवर काटने के औजार हमें मिले हैं।
सर, बताया जा रहा है कि पुलिस के मुताबिक कि जो पकड़े गए हैं गौकश, इनका लंबा आपराधिक इतिहास है।
हाँ, इनमें से एक पे दस मुकदमे हैं और एक पे तीन मुकदमे हैं और पिछले काफ़ी पिछले दिनों ही ये गौकशी और चोरी ऐसी घटना कर चुके हैं और अब इनके बाकी साथियों को पकड़ने के लिए हमारी पूरी टीम लगी हुई है।
तो ये थे हमारे साथ बुलंदशहर के एसपी जो बता रहे थे किस तरह से गौकशों को मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार कर लिया गया और साथ ही इन गौकशों से गौकशी करने के उपकरण और अवैध असला भी पुलिस ने बरामद किया है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।